चित्रा जी एक एक्टिविस्ट हैं और जो यानी सक्रिय कार्यकर्ता हैं और जो समाज की बहुत सारी समस्याएं हैं उनको लेकर उन्होंने कथा साहित्य में अच्छा काम किया है।
तो लेखक जो है, अगर वह केवल क्या है उसे लिख देता है, तब मैं उसे बेहतर और बड़ा लेखक नहीं मानता। तो मैं उसको ज़्यादा बड़ा लेखक मानता हूँ जो साहित्य को माध्यम मान करके मनोरंजन रखते हुए भी, लेकिन किसी ज़माने के किसी बड़े सवाल से टकराने की कोशिश करता है। तो ये कोशिश चित्रा जी में है।
मुझे जो खास चीज़ दिखी, जैसे और भी विद्यार्थी कहानियाँ लिखते थे, कविताएं लिखते थे, लेकिन लगता था कि ये विद्यार्थी जो लिख रहे हैं, बहुत कुछ उन्होंने जो पढ़ा लिखा है, सुना है, उसके आधार पर ही अपनी बातें कर रहे हैं। मौलिकता उनमें नहीं दिखती थी। चित्रा में मौलिकता दिखती थी। नए ढंग से बातों को प्रस्तुत करने की कला इसके अंदर थी।
तो जब मैं चेतना की बात करती हूँ तो मुझे जो औरों की तकलीफ के बारे में द्वंद्व करने, सोचने और उस पर सोचा जाना चाहिए और ज़रूर सोचा जाना चाहिए, इस अनिवार्यता को जो मेरे मन में भरा, उसने मुझे बताया कि मुझे पहले अपने आप से लड़ना है, पहले मुझे अपने आप से लड़ना है, अपने निजी दुखों से उबर कर इनके बारे में सोचना है।
मुझे ये लगता है कि अगर अर्थपूर्ण और सार्थक लेखन का कोई मूल्यांकन होगा तो उसमें चित्रा ज़रूर खड़ी मिलेगी हमें। और हिंदी साहित्य को भी अच्छी लगनी चाहिए ये बात कि उसने नसों पे झेल कर, अपनी आँखों से देखकर और अपने दिल में महसूस करके लिखा है।
देखिए मेरा व्यक्तिगत तौर पर मानना है कि गोदान और मैला आंचल के बाद आंवा ही एक बड़ा उपन्यास है जो इस देश के व्यापक फलक पर लिखा गया है।
और उनकी रचनाओं में उनके जो पात्र हैं वो स्त्री के अधिकारों के लिए बोलते हैं, वो अपने अस्तित्व के अधिकार के लिए बोलते हैं, वो अपने समाज में एक जगह बनाने के लिए बोलते हैं। उन्होंने कभी भी काठ के पुतले नहीं खड़े किए, उसने जीते जागते हाड़ मांस के पुतले खड़े किए।
चित्रा जी का हिंदी साहित्य में अवदान तो उनका लेखन है, उनकी रचनाएं हैं, और कभी हमारे समय का इतिहास लिखा जाएगा, केवल साहित्य का इतिहास ही नहीं बल्कि सामाजिक इतिहास लिखा जाएगा, तो उसको समझने में, उसको आत्मगत करने में चित्रा जी की जो रचनाएं, चित्रा जी की जो रचनाएं हैं वो प्रामाणिक सिद्ध होंगी, कारगर सिद्ध होंगी।